आपके दिल में जो है उनके दिल में आप हो या नहीं? किसी से बहुत प्यार करते हो और जानना चाहते हो उसकी करंट फीलिंग्स क्या है आपके लिए, क्यों होते हैं वो आपकी तरफ अट्रैक्ट, या क्या है ये अनजाना सा रिश्ता आप दोनों के बीच में। सो चलिए जानने की कोशिश करते हैं क्या है उनकी ट्रू फीलिंग्स, क्या सोचते हैं वो आपके बारे में। सो, नमस्ते दोस्तों, मैं Ritu Bhardwaj wheel of fortune tarot 2190 से मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए शफलिंग में स्टार्ट करने जा रही हूँ। इससे पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में आप लोग अपनी मैनिफेस्टेशंस, आपकी विशेज़ ज़रूर लिखिएगा। क्या चाहते हैं आप लोग अपनी love लाइफ में, करियर लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, क्योंकि लिखेंगे तो ज़रूर पूरी होगी। और अगर आप लोग tarot चैनल के लिए नए हैं तो मैं आपको बता देती हूँ, कार्ड्स के अंदर एनर्जीज़ होती हैं और एनर्जीज़ के साथ कनेक्ट होने के लिए आप जिस भी पर्सन के बारे में सोच करके इस वीडियो को देख रहे हैं उनका नाम अपने दिल में तीन बार रिपीट कीजिए और उनका इमेज अपने दिमाग में रखते हुए पॉजिटिविटी के साथ कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो जाइए। और अगर आप लोग अपनी पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाना चाहते हैं तो पर्सनल रीडिंग्स पेड होती हैं, चार्जेबल होती हैं। स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कीजिएगा और अपनी रीडिंग्स बुक करवाइए। कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम अटेंड नहीं करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी रीडिंग्स बुक करवा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं क्या है आपके पार्टनर के दिल में आपको लेकर के, क्यों आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, क्यों खींच खींचे चले आते हैं आपकी तरफ, क्या है आप दोनों के बीच में एक अनजाना सा रिश्ता। So all the divine energies, Bajrangbali universe angels, please viewers को बताइए क्या है इनके पार्टनर के दिल में इनको लेकर के। चलिए ऑल साइन रीडिंग है, सारे ही साइन वालों के लिए ये रीडिंग्स होती हैं। फर्स्ट कार्ड यहाँ निकल के आया है फोर ऑफ वॉन्ड का card. Okay, so Aries, Leo, Sagittarius, मेष, सिंह, धनु राशि सबसे पहले अपीयर हुई है। ठीक है, कार्ड्स लेते हैं। Queen of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि, ten of pentacles, okay, page of cups, so Cancer, Pisces, Scorpio, कर्क, मीन, वृश्चिक राशि, seven of wand, Aries, Leo, Sagittarius, मेष, सिंह, धनु राशि, two of cups. Okay, so चलिए पहले ये समझते हैं, फिर और कार्ड्स लेंगे। सी, आपके पार्टनर, देखो यहाँ पर बहुत क्लियर आ रहा है कि आप दोनों के बीच में काफ़ी कुछ एक कनेक्शन है, बहुत ही गहरा बॉन्ड है आप दोनों के बीच में। आपके पार्टनर सारा टाइम आपको इमेजिन करते रहते हैं, आपके बारे में ही सोचते रहते हैं।
राइट। आप दोनों के बीच में एक अजीब सा मैग्नेटिक अट्रैक्शन है। आपको, आपको मतलब एक आपका ऑरा ऐसा है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, ठीक है। आपकी पर्सनालिटी ऐसी है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। आप दोनों के कनेक्शन में ज़रूर प्रॉब्लम आती रहती है, लेकिन आप दोनों फिर भी प्रॉब्लम्स के बावजूद भी आप दोनों कनेक्टेड रहते हो। कुछ, कुछ है दिक्कत आप लोगों के आसपास, लेकिन फिर भी जो आप दोनों का एक कनेक्शन है वो आप लोग मैनिफेस्ट करते रहते हो। आपके पार्टनर को आपका साथ बहुत अच्छा लगता है, आपके पार्टनर को आपका ऑरा बहुत अच्छा लगता है, है ना। आपका एक ख्याल उनको हमेशा बेचैन करता रहता है। वो जब भी आपको देखते हैं एक पॉजिटिविटी उनको मिलती है, है ना। एक ख़ास कनेक्शन, एक ख़ास बॉन्ड आप दोनों के बीच में है। उनको लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा मेहनती हो, आप बहुत ही ज़्यादा अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हो, आप बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नेचर के हो। उनको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी बहुत है, मतलब आपके अंदर खुद में भी स्टेबिलिटी है, आपके खुद के अंदर एक बहुत ज़्यादा ठहराव है, एक कॉन्फिडेंस है आपके अंदर जो उनको बहुत अच्छा लगता है। कुछ तो ख़ास है आपके अंदर जो आपको औरों से अलग बनाता है। आप कहीं ना कहीं एक आपका, आप बाहर से भले ही बहुत सख्त दिखते हो, बाहर से भले ही आपका एक इमेज ऐसा है कि आप हर किसी के लिए अवेलेबल नहीं रहते हो, ठीक है, आप हर किसी को अपना टाइम नहीं देते हो, लेकिन अंदर से आप इतने केयरिंग नेचर के हो, आप इतने पॉजिटिव रहने की कोशिश करते हो, जो कि आपके पार्टनर को आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। आपकी लॉयल्टी, आपका डेडिकेशन, आपका एक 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 स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी आपके पार्टनर को आपकी तरफ खींच लेती है। आपका दिल बहुत साफ़ है, राइट। एक प्योर सोल हो आप, एक प्योर इंटेंशन है हमेशा आपकी, जो आपके पार्टनर को हमेशा आपकी तरफ अट्रैक्ट करती है। आप एक फैमिली ओरिएंटेड पर्सन हो, आपको फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है, आपको आपके पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है और वही चीज़ आपके पार्टनर को आपकी बहुत पसंद आती है। आप यूज़लेस बातों में नहीं फंसते हो, आप यूज़लेस लोगों को टाइम नहीं देते हो, आपका, आप अपने में इंटैक्ट रहते हो, ठीक है। आपको अपना काम करना ज़्यादा पसंद है रादर कि आप इधर उधर गप्पे मारो या इधर उधर टाइम वेस्ट करो। आप, आपका देखो, आपके, आप किसी के पीछे नहीं पड़ते हो बेसिकली, ठीक है। आप पॉजिटिव रहते हो, चूज़ी बहुत हो, राइट। एंड आपको पसंद है आइसोलेटेड रहना, आपको पसंद है कि अपने में आप खोए रहो या अपने काम में आप बिज़ी रहो, आपको वो ज़्यादा पसंद है, है ना, रादर कि आप दूसरों की लाइफ में घुसो, दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर करो, वो आपको ज़्यादा पसंद नहीं है। ओके, और देख लेते हैं यहाँ पर और क्या कार्ड्स बता रहे हैं। ओके, लवर्स का कार्ड आया है, the fool, टेम्परेंस, ओके, सो बहुत ही प्रोमिनेंटली यहाँ पर आ गई है जेमिनाई मिथुन राशि एंड सैजिटेरियस धनु राशि बहुत ही प्रोमिनेंटली आई है। कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो, कर्क, मीन, वृश्चिक राशि भी यहाँ पर आ चुकी है। हर्मिट, ओके, सो बहुत ही यहाँ पे प्रोमिनेंटली निकल करके आ गया है वर्गो कन्या राशि। Nine of cups, three of pentacles, okay. So देखिए आप दोनों के रिश्तों को कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन इन्फ्लुएंस तो ज़रूर कर रही है, ठीक है। कोई तो है जो इनके आसपास जाल बुनता है या इनकी लाइफ में कोई तो ऐसी थर्ड पार्टी सिचुएशन बनी हुई है या कोई तो इनकी लाइफ में ऐसा है जो डेफिनेटली इनके आसपास है और इनको कंट्रोल करता है। लेकिन आपकी तरफ स्टिल ये सब होने के बावजूद भी ये जो अकेलापन इनकी ज़िंदगी में लगता है, खालीपन इनकी लाइफ में जो है, वो कहीं ना कहीं आप फुलफ़िल करते हो, ठीक है। आपके साथ जब ये होते हैं तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव फील करते हैं, एक बैलेंस फील करते हैं। आप इनको बहुत ही स्पेशल फील करवाते हो, आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यही चीज़ इनको अच्छी लगती है। आपके अंदर जो समझदारी है, आपके अंदर जो रिश्तों को समझने की समझ है, वो इनको अब बहुत अच्छी लगती है, है ना। आप में, आप इम्पेशेंट नहीं हो, ठीक है। आपके अंदर एक स्टेबिलिटी है, आपके अंदर एक ठहराव है, आपके अंदर एक पेशेंस है, ठीक है, एक सेंसिबिलिटी है, एक मैच्योरिटी है आपके अंदर जो आपको स्पेशल बनाती है। और आप इनको ये ज़्यादा पसंद है कि आप इनको बहुत अच्छे से समझ लेते हो। शायद कोई और इनकी लाइफ में ऐसा नहीं है जो इनको समझ सके या इनकी फीलिंग्स को समझ सके, लेकिन वो चीज़ आप इजीली समझ जाते हो। हो सकता है आप लोगों में बातें कम होती हो, इंटरेक्शन कम होता हो, लेकिन जिस तरीके से आप चेहरा देखकर पढ़ लेते हो इनके दिल की बात या आंखों से समझ लेते हो ये क्या कहना चाहते हैं, क्या आपको समझाना चाहते हैं, वो चीज़ इनको आपकी बहुत अच्छी लगती है। एक अनकंडीशनल love है आपको इनके साथ। भले ही फिज़िकल वर्ल्ड में आप लोग अलग अलग हो, फिज़िकली आप लोग या आमने सामने आप दोनों एक दूसरे के साथ अपने प्यार का इजहार नहीं करते हो, लेकिन जो आपके दिल में रहता है वो आप लोग ईजीली एक दूसरे को कम्युनिकेट कर पाते हो, है ना। आप आप इनको हर तरीके से टॉलरेट कर लेते हो बेसिकली, है ना। आप इनके अकेलेपन में भी इनका साथ देते हो और जब भी इनको ज़रूरत होती है आप अवेलेबल होते हो। भले ही आप किसी और के लिए अवेलेबल रहो या ना रहो, लेकिन आप इनको हमेशा इनका साथ देते हो, राइट। एक मैग्नेटिक पुल आपकी तरफ फील करते हैं ये। अप्स एंड डाउन्स आपके रिलेशनशिप में आते रहते हैं, प्रॉब्लम्स आपके रिलेशनशिप में आती रहती है, लेकिन उसके बावजूद भी आप इनका साथ देते हो। आपको कोई इनसे आ, कुछ इनसे लेना देना नहीं है, मतलब आपको इनसे कुछ चाहिए नहीं, है ना।
और आप किसी मकसद से नहीं जुड़े हो इनके इनके साथ में, सिर्फ एक प्योर love है आपका, एक अनकंडीशनल love है आपका, जिसकी वजह से आप इनको आ, एक फील गुड फैक्टर लगते हो। मतलब आप जब भी इनके आसपास होते हो इनको बहुत पॉजिटिव फील होता है, स्टेबल फील कर पाते हैं। और इनको ये पता है कि आप इनको कभी धोखा नहीं दोगे, आप लॉयल रहोगे हमेशा, ये चीज़ इनको पता है। ओके, सो इनके अंदर भले ही कुछ पॉजिटिव चीज़ें या नेगेटिव चीज़ें हों, लेकिन आप हमेशा इनका इनको सपोर्ट कर लेते हो, आप हमेशा से इनको संभाल लेते हो। आप पॉजेसिव बहुत हो इनके लिए और ये चीज़ इनको पता है, है ना। और आप हर सिचुएशन को हैंडल कर लेते हो, एक बहुत ही मैच्योरिटी के साथ हैंडल कर लेते हो। दुनियादारी, समझदारी आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। और मोस्ट प्रोमिनेंटली इनको अच्छा क्या लगता है कि आप हमेशा रेडी रहते हो हर चुनौती को फेस करने के लिए। आप इजीली गिव अप नहीं करते हो, आप इजीली हार नहीं मानते हो, आप थकते नहीं हो, अपनी लाइफ में आप आगे बढ़ते रहते हो। और लोगों की समझदारी, दुनियादारी की समझदारी आपके अंदर बहुत ज़्यादा है, राइट। एंड आपके अंदर कुछ ऐसा ज़रूर है, एक ऐसा स्पार्क है जिसकी तरफ ये हमेशा अट्रैक्टेड रहते हैं। कुछ मैजिकल है आप आपके अंदर, है ना। आप दोनों एक अजीब सा इफ़ेक्ट फील करवाते हो एक दूसरे को, मतलब एक जादुई करिश्मा है आपके रिश्ते के अंदर। और जब आप दोनों साथ होते हो ना, जब आप दोनों साथ होते हो तो आपको किसी की परवाह नहीं होती, आप दुनिया भुला देते हो। आप कहीं ना कहीं इनके साथ इतने अच्छे से कनेक्ट हो पाते हो, इतने अच्छे से बॉन्ड आप इनके साथ बना पाते हो कि शायद ये अपने दिल की बात आपसे कह पाते हैं। हो सकता है वर्बल कम्युनिकेशन कम होता हो, लेकिन आप ये हर तरीके से आप तक अपना कम्युनिकेशन पहुंचा पाते हैं और बिना बोले आप इनकी सारी बातें समझ जाते हो। सो, आप दोनों की लाइफ में आप दोनों की सोल ज़रूर एक दूसरे से कनेक्टेड है और कहीं ना कहीं आप लोग एक्सपीरियंस करते रहते हो इस चीज़ों को कि आप दोनों के बीच में एक इनफाइनाइट love है। कुछ तो मैजिकल है आप दोनों के रिश्तों में और आपको इनसे कुछ चाहिए नहीं, है ना। ये खुद जानते हैं कि आपको ये कमिटमेंट भले ही ना दे पाएँ, भले ही ये रिश्ते में कुछ अधूरापन है, भले ही कुछ इनकम्प्लीट है आप दोनों के रिश्तों में, लेकिन जो भी है इनको अच्छा लगता है। आपकी बातें इनको बहुत अच्छी लगती है, है ना। आप इनको एक सेटिस्फैक्शन देते हो, एक सुकून फील करवाते हो आप इनको, इमोशनल पीस इनको आपके साथ मिलता है।
सो, दिल का जो आप दोनों का एक कनेक्शन है ना, वो इन वो कहीं ना कहीं इनको एक ठहराव फील करवाता है। आपका एक जो अनकंडीशनल love है वो बहुत ही इनको ऐसा लगता है कि शायद ही किसी और के अंदर हो या शायद ही कोई इनको इतना समझ सकता है जितना आप समझ पाते हो। सो, आप हर तरीके से इनको अट्रैक्टिव लगते हो। आपका कॉन्फिडेंस इनको अपनी तरफ खींचता रहता है, राइट। एंड कहीं ना कहीं इनको ये पता है कि आपके अंदर एक सेल्फ रिस्पेक्ट है। आप आप इनके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हो, है ना। आप इनके लिए हर हर वक्त हेल्प करने को रेडी रहते हो। सो, आप आप दोनों को ज़रूरत नहीं पड़ती है कि बाहर से आप लोग एक दूसरे के लिए प्यार दिखाएं या एक दूसरे के लिए आप कुछ बोल के ही प्यार दिखाएं। आप लोग सिर्फ चेहरे से ही सब कुछ पढ़ लेते हो। और जब आप इनको देखते हो तो इनको आपका प्यार कहीं ना कहीं आपके चेहरे पर दिख जाता है। थोड़ा सा कभी-कभी घबरा भी जाते हैं, वो नहीं चाहते हैं आपको दर्द देना, वो नहीं चाहते हैं आपको दुख देना। सिक्स ऑफ वॉन्ड, राइट। हो सकता है आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो या फिर आपकी पर्सनालिटी ऐसी है कि आप लोगों की तरफ अपना ध्यान खींच लेते हो, ठीक है। हो सकता है आपकी आवाज़ अच्छी है, आपकी सिंगिंग अच्छी है, आप किसी न किसी तरीके से आप परफॉर्म करते हो, ठीक है। या फिर आपके अंदर कोई ऐसा क्रिएटिव आपके अंदर ज़रूर है जो जिसकी वजह से लोग आपको पसंद करते हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, आपकी पॉजिटिविटी, आपकी लॉयल्टी, आपकी ईमानदारी रिश्तों को लेकर के इन्हें बहुत अच्छी लगती है, है ना। आप इन्फ्लुए आप आप हमेशा इनको एक इन्फ्लुएंस करते रहते हो और चाहकर भी ये आपसे दूर नहीं रह पाते हैं। सो, आपका आपसे इमोशनली हमेशा कनेक्टेड रहते हैं ये। चैरियट, सो, इनको पता है कि आप दोनों के रिश्तों में बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें हैं और ये रिश्ता इन तकलीफ़ों से गुज़र के ही और निखरता जा रहा है और अच्छा बेटर होता जा रहा है। टू ऑफ स्वॉर्ड, सो अभी आप में और किसी और सिचुएशन में ज़रूर ये फंसे हुए और स्टक दिखाई दे रहे हैं। काफ़ी उलझन है अभी इनकी ज़िंदगी में, लेकिन आपका प्यार इनको पता है, इतना कॉन्फिडेंटली आप इनको प्यार करते हो कि आ, ये एक मतलब इनकी लाइफ में हमेशा एक पॉजिटिविटी रहती है कि कोई हो या ना हो, आप ज़रूर इनकी लाइफ में हो। फाइव ऑफ स्वॉर्ड, कई बार ये परेशान हो जाते हैं सोच करके कि क्या कुछ होने वाला है इस रिश्ते में, क्या किस इस रिश्ते का कोई अंत हो पाएगा या फिर इस रिश्ते में कुछ एक नई शुरुआत हो पाएगी। बट उस सब चीज़ों के बावजूद भी, हर परेशानियों के बावजूद भी वो आपके साथ कनेक्टेड रहते हैं। थ्री ऑफ स्वॉर्ड, उनके दिल में देखो तकलीफ़ ज़रूर है, दुख ज़रूर है, वो आपको भी तकलीफ़ नहीं देना चाहते हैं, वो आपको भी दुखी नहीं करना चाहते हैं।
सो, कहीं ना कहीं उनको पता है कि आपके अंदर जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो, वो उसको मेंटेन रखना चाहते हैं। आपके अंदर जो एक स्पेशल फी आप स्पेशल जो आपके अंदर एक नेचर है वो उसको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि वो आपको मिस करें या वो नहीं चाहते हैं कि आपको खो दें। तो ये जो भी कनेक्शन आप दोनों के बीच में बना हुआ है ये बहुत ही स्पेशल है और बहुत ही प्यारा है, राइट। सो अगर आप लोग रीयूनियन चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा रीयूनियन। ओके, सो ये थे आज के कार्ड, ये थी आज की रीडिंग। I hope आपके साथ रेजोनेट की होगी। अगर हाँ तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, एंड ज़रा से भी पॉजिटिविटी भी आपको मिली हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। ओके, सो चलिए ज़रूर लिखकर बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। बजरंगबली का, यूनिवर्स का, एंजल्स का thank you कीजिएगा, ग्रैटिट्यूड दीजिएगा कि उन्होंने ये रीडिंग्स आप तक पहुंचाने में हेल्प की है। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।